अब्रेला प्रोब की कटिक अपने सुना होगा डबल उम्ब्रेला भी बनाते हैं तो बहुत ही है वी सा घेर बनता है अब भी सिखाएंगे बट उस्ते पहले आपको सिंग्ल अम्ब्रेला इक बार जानना पड़ेगा कि किस तरीके से कट होता है तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो चलिए हमने यह फब्रिक लिया है यह साड़ी का फब्रिक है जो सिपोन में फब्रिक आता है साड़ी का फोग तो आप किसी साड़ी से भी बिल्कुल बना सकते हो कोई भी अम्ब्रेला फ्रोग चार मीटर यह फब्रिक लिया हुआ हमने इसी में से हम अम्ब्रेला फ्रो तो यहां से सि्टी लाइन ड्रो करें किए सेशल्डर लेने किस तरही सेने के हिसाब से को नट Tibet का इक 9 falling ऑफ शोल्डरुकु गें से एक 14 इंच सोगेन गार से हो गया है् принципе पूरा कर sut कितना बच्क हम अमारा शाड़े पांच का हम यहां से चौटर लेंगे इसको आरम ओल holle घ्यार प्यान होता है वह लगा लेते हैं आप there चेस्ट का हमारा 10 इंच पर है हाफ इंच परतु है तो इस तरीके से हम निज्जान लगा लिये हैं अब हमने क्या करना है यहां से जितना हमारा ठोल हुआ है हाफ इंच कम निज्जी लगाएंगे नीचे की दरफ यहाँ सेख़़शान लगा forward अब मैंने बताया था कि यहां से हमें उठाना होता है आप एक इंस डेडिंस इतना मर्जी चाहो उतना उठा सकते हो डेडिंस से ज्यादा तो नहीं करोगे अब हमें इसको यहां से तिर्चा मिलाना है तो हम तिर्चा कितने तक मिलाएंगे कि कहां तक मिलाएंगे जितना हमार तो यहां पर हम पौने-चार का निशान उठा लेते हैं और हम निशान उठा लेते हैं कि अब हमने क्या करना है इस निशान को यहां पर मिला के छोड़ ने कि अब हमने क्या करना है यहां से राउंड देनी है कुछ इस तरीके से राउंड शेप का भी पर समझा देते हैं कि हम इस तरीके से यहां से जैसे कि मानलीज यह 4 इंच होगे आपका हाफ करेंगे 2 इंच लेकिन मैंने एक चीज और बताई है कि अगर आपका नेक डीप है तो ह हम हाप से भी इधर लेंगे थोड़ा सा यादा सबको तो अब हम इस मिसान को यहां से ऐसे सिद्धा कर लेंगे और यहां से राउंड शेफ दे दे तो यह हमारा हिस्सा हो गया अब यहां से डाउंड करेंगे डाउंड भी हम ज्यादा नहीं कर रहें क्योंकि हमारा यह ज़ कि अधी निसान रगा सकते हैं तो आप अभी जाबते हैं तो कैसे लगारा थे चारचार में यहां से लिया है इस तरीके से हमें 5,5 इंच या 5,9 इंच साइस के बोडिंग ये डर टाल लिए होती है तो हमारा फ्रंट हिसा कट हो चुका है अब हम बैक हिसा भी से इसी तरीके से फोल्ड करके कट करें हमने बैक एंड फ्रंट तोनों कट कर लिए हमने जितना डाउन किया था उतना ही बैक से उठाया है तो अब हम फ्रंट से सटाई भी कर देते हैं यहां से कुछ इस तरीके से ऐसे राउंड सेव देगे आप जैसे कि कई बार कुछते हो कि यहां से हमें अंदर कितना लेना होता है तो वही बात फिर से सब में अंदर नहीं लेना होता अगर जैसे कि अब हम यहां से अंदर लेंगे तो बहुत ही डीक हो जाएगा सबसे पहले एक्स्टा जो फैब्रीक है हमारा टोप पार्ट करने के बाद इसको कट कर दे यहां से ऐसे करते हुए इसको अच्छे से ट्रेंगल सेप में पिछा लेते हैं झालिज इस की तरी के इसको आइडिया देंगे की आप ली जबाए लगा पर अपना तो यहां पर हम से लिशा है comprar 2 तो यहां पर हम लगाए दुख दो को देघ Анд E से आपको एक निसान लगाते दिखाते हैं कि आपको समझाने का एक तरीक है कि यहां से हम इसी कोर्णर से 40 पे निसान लगाएं सो यह देखे हमारा हमारा थोड़ा सा लूज भिछाने से और थोड़ा सा खीचने से कम सिर्कम 5-6 इंच का डिफरेंट हो गया तो आपने क्या करना है हलका सा इसको खीच के भिछाना ज्यादा ने खीचना नहीं तो उच्चा हो जाएगा थोड़ा सा ऐसे मतलब अपने तरीके से यह बिछ जाए बस ज्यादा लोग भी छोड़ना निको क्या होता है कि आपका प्रोग ऐसे एक जगा से बहुती लटकता है वहां से उच्टा है तो इस दिरीके से खचन से कहल बेचार हो तो लटके दाले अब हम इस इस के Top Bart को देखते हूँ कि हमारी कमर कितनी है यहां से कड़ कर लेते हैं और एक पार यहां सेपिंसिंग भी दे देटे ऐ कर लेते हमार कितनी है 33 का हम 4 एसा करेंगे इसमें हमने क्या कर ला एततिक से दो Technology करें लग लेना है वर दूसी एक दूसरी की साफिक सकते हो जैसे कि माल लीजिए आपका ये हिस्सा कितने पर बारा इंच पर मैंने कॉर्णर से लेके मापा है अब हर जगया पर आपने बारा बारा इंच पर एक निसान लगा देना है कुछ इस सरीके से हमें राउंड में कट करना होता है सर्कुलर फ्ला जो आपको सिखाया था स सें मेत करता है थीक है अब हमने क्या करना है इस को मापने हमे यह राउंड सभा 8 तो यह नौक है तो अब हम क्या करेंगे हुपर के तरफ से कट करेंगी तो यह हमारा उपर का हिस्सा हो गया लैं टो पार्ट हम किना हमारा की मदारु पार्ट है उसको यहाइपार की करेंगे पार्ट हो ः면 का यह तो हमने से 15 इंच पर इंसिटेप को रखना है और जितनी हमारी लेंथ है पुटी की तो हमने उतनी पेहिए निसान लगा दिना तो हमने कितना माफा 46 तो हमारा 46 यहां तक आया आपक्स सी एस इंसिटेप को यहां पर रखेंगे इस तरीक्ये से और हमने तो निसान तक हमारा टोटल कितना हुआ है 42 अब हमने सब जगे पर निसान लगा देना है अब इस तरीक्या से हमने निसान लगा लेना अब यह देखें जैसे कि मान लीजी इसमें तो आपका बचा है एक इंची एक्स्ट्रा यह बहुत ही डिटियल से समझने वाले बाते हैं आप जैसे कि मान लीजी आपका यह निसान तो यहां पर एंची एक्स्ट्रा बचाएं तो निचे तक है और डबल नहीं तो आप क्या करोंगे उसको यह चीज उपर से लेने की बजाए और यह ज्याद करते हैं और यह चीज है जो वह यहां से लेते हैं और यहां तक कमर आरिया से तिर्शा कर देते हैं इसको इस तरीके हैं निच्छे से कट कर लेते हैं कि जब हमें थोड़ी सी और चोड़ा ही मिल रही है तो क्यो होना हम निच्छे से ही उसको कट कर लेते हैं तो क्यों निच अब क्या करेंगे यहां से अगर आपको माल लीजिए पूरा ही चाहिए तो अब माप लीजिए आप यहां से कि आपको चाहिए माल लो साढ़े आठ कर देते हैं इस तरीके से दिर्चे में इसको कट करेंगे अब हमने क्या करना है यहां से इसको नीचे करके जैसे कि टोपार्ट रखके दिखाते हैं कुछ इस तरीके से अब यह देख लिए जैसे कि हमने जब लिया है तो इसमें आपको एक्स्रा नहीं दिख रहा है यह दो पूरा पूरा ले दिया फिटिंग का जो जॉइंट वाला इसा कहां से आएगा तो एक तो हमने मालने जिए इसमें डार्ट डालें तो डार्ट डालेंगे तो यह कुछ तो श्रिंक यहां से ऐसे लो गया और उसके बाद हमने यह एक्स्ट्रा भी मतलब फोल्ड होएगा तो यह जाएगा लेकिन यह जो एक्स्ट्रा बच्रा यह कवर हो जाएगा जैसे ही हम इसको खोलेंगे क्योंकि देखो एक बार आपको कि उक्षेप में देखोंकि कि यहां से हमने इसको मापा इस तरीके से किरके उन नीस हो गया दो इस तो यहां पर ङए तो हमएं तो कि आख्षेपी नक्स्ट्रा लेते ही निकल निकल की आ जाता है तो सब को समझा गया इस वह तक तो कैसे कट क्या तो उस में से स्रिंच कट करेंगे यहां इसको फोल्ट करें यहां से कुछ से तरीके से आज हमने क्या कि हम्हारी कितनी बनती है तो यह आज से हम देखेंगे कि हमने चाहिए कर दना अब यहां से इतनी चाहिए उसकी अको निसान लगा लें चींदिग लोकित अब यहां से यहां से हमने कट लगा देना इसकी सटाई हैं बात में करें तो उसमें हमें पता नहीं चलता हूं ल्टेश मूटेगा तो उसके अपने कर सकते हो जब आप यह बोडर वगेरा रेडी करें तो जो प्रोक हों कट के कम्प्लीट हो गया है तो चलिए अब हम इसकी आपको स्टीचिंग दिखाते हैं उसके लिए हमें क्या करना होगा सबसे पहले हमें टोप फाइट रेडी करना हुए हमने इसका इन वि कट कर लिया है में पीस कट किया था हमने इनर भी ले लिया है करने दिर से भी पाफ से हमने इसके साथ सिलाई लगा ली है अब हम जो हमारा लीचे का घेर है यहां से इस का भी इनर हमने कट कर लिया है आ देकस्क च कट नहीं किया अब हम क्या करेंगे जो हमारा यह हिस्सा है यहां से इसके ऊपर कच्छी सिलाई लगा देते हैं दोनों पर ही कच्छी सिलाई लगाएंगे यहां से भी और यहां से भी तो हम इनके ऊपर कच्छी सिलाई लगा लेते हैं ताकि अटेज हो जाएं उसके बाद हम लो तोप पार्ट हम रेडी करेंगे। विसके हमें के नेक भी चाहिएगा। कि हमने नेक बनाना है उसमें और वह नेक हम डिजाइन का बनाएगे। जाइन में पोटली बटन का हो गया। या बिर कोई भी आगे आप डिजाइन लगा सकते हो तो इसमें हम फोटली बटन वाला नेक बनाएंगे तो वह कैसे बनाते हैं पहले एक बार आपको कट करना बटा को कोई भी सेफ दे सकते हो आप जैसे की बोर्ट नेक में डिजाइन दे सकते हो अब हमने सोंडर ले रखें एक निशान लगा ले देते हैं जुआ हैं कितना नेक की लेंद तो अवने नीचे की तो कितना लेंस चाहिए यानिके डीप हमें कितना चाहिए साथ-साथ उतने पर एक निसान लगा देते हैं तो यहां से हम ऐसे स्टेर बनाएंगे जो मैंने पहले बताया हुआ है इस तरीके से आप इसको राउंड में ऐसे कर लेगे जो हम पॉटली बुटन वाला नेल बनाएंगे और राउंड में ज्यादा फिनिशिंग में आता है तस आप बना सकते हो दूसरे तरीके से भी आप हम हमारे टोस पाइट को माप लेगे तो पार्ट हमारा कितना है 16 इंच का लगा के चाहिए निचे से कट कर दे कोई भी कट ने तो निचे से ओपनी चाहिए तो इसलिए हम यहां से 16 इंसकत की लंबाई का, कट करेंगी, कि हमें इतनी लंबाई चाहिए, अब हमने क्या करना है, बिल्कुल जरा सा, एक किसम से यह समझो, कन्नी-कन्नी, हमने कट कर दी है, अब हम यहां से ऐसे करते हुए, और इसको इस तरीके से करते हुए, कट कर, समझ गें सभी कैसे निसाल महए माईा, कमके की सब्सक्राइज करें यहां से हम इस-कन्य कट कर देए, तो यहां से हम अब टारक, करना हो दो आघर कन्नी क्टर करते है, अब हम अब जैसे कि इसको इसको ऐसे कैसे सीट्धा भी रण सकते इसमें हमें निचे की तरफ पे कट करना होता है पर ना आप इसके उपर ऐसे ही क्रीज बनाके शिद्धी सिलाई भी लगा सकते हो ताकि आपको नेक एक तम से परफेक्ट लग जाए हिले ही ना तो इसको हम एक फब्रिक पे अगर पेस्टिंग वाला है तो चिपका लीजिए तो हम एक्सटर फब्रिक लेंगे और इसको शिलाई से स्टिच कर देगे हाँ जितना हमने गैब कट किया था वो गिल्कुल ध्यान रखना है यहां से जैसे कि हमने पने तीन लिया था तो हमारा हो गया साढ़े पांच तो हमने साढ़े पांच की ब्रोड उठाने है आप भी इस तरीक्य से पिन अप कर सकते हो ताकि आपका नेक फिले ही ना खसकर जो लंबे नेक होते हैं उनको तो आपने पिन बिल्कुल लगानी होती है आप बिल्कुल इसके पास-पास मतलब उपर को आँ साइड में सीलाई लगाएंगे बुकरम पे लगानी हमने क्योंकि हमारा चिपने वाला नेक नहीं यहां से एक्स्ट्रा फेब्रिक को हम कर सकते हो मैंने बहुत है नहीं अच्छे विंगत बसाइब कर लेते में हममे में ऍचिंप लगाने क्यों तो हमारे बुक्रम कम हो तो हम इस तरीके से भी ज्वाइंट लगा गे कट कर सकते हैं हमें क्या चाहिएगा जैसे कि हमारा जो ज्वाइंट यहां तक लगा हुआ है आप उन्हें तीन पे हमने एक निसान लगाया यहां से लेट आप मानली कि आप साढ़े आठ नो जितना भी रखना चाहो रख सकते हो और इस तरीके से ऐसे हम डिपनेक बना लेते हैं तो यहां से हम इसको कट करेंगे इसको भी हम इस तरीके से रखेंगे एक्स्टा फब्रिक पे और सिलाई लगा लेगे भुक्रम भी यूज होगे और नेक भी कट गया अब हम यहां से एक्स्टा पब्रिक उसको कट कर देते और जितना हमें नेक चाहिए उतने पे ही सिलाई लगा लेगे अब जैसे कि आप देत रहे हो इसकी पोड़ बहुत ज्यादा ओपन दिख लिए अबने इतनी पे इतनी पते नहीं लगा है गविंत क्या होगे अब हमें वहां से लगा लेगे उसके ओपर बेयगे जाद लगाव शसक्व नहीं अपने अब इसके बीए होगाना होता ही श्यादाना बीद्या पोड़किके इस का समित मेलम हार ङार जाट प бол में कि आपको पता लग जाए आपका यह संट्र को इस अलो यह सी ड़ी अइस से पर बीनीच रभी तरा मेब चॉकच लागारा है अम ऐसे ही कांदश माहां तरको अब ट्राया है दोनों तरफ का एरिए हम आपके center चेख कर लेंगए, अब हमने यहां से भी ऐसे ही को स्टीज कर लिए, बिल्कुल कुकरम के साथ साथ, बिल्कुल साथ, ना ही बुकरम पे जानी चाहिए, ना ही दूर होनी चाहिए, बिल्कुल touch में, तो हम सिलाई लगा लेंगे, अब जैसे क हमने यह सेंटर वाली सिलाई कंप्लीट कर लिया है अब हम इसके उपर सिलाई लगाएंगे यहां से बिल्कुल कुकरम के साथ साथ जैसे ही यहां सिलाई लगा के आते हैं जो हमारे सेंटर वाले सिलाई आ गए इस सिलाई के बिल्कुल साथ में हमने सिलाई लगा लेंगे तो सिलाइय लगा के छोड़ देंगे हां तो बैक नेक भी हमारा लग चुका है अब हम इसको कट करेंगे हां लेकिन कट लगाना तब ध्यान रपना है कि ये कट आपके सिलाइय पे न चला जाए हमने इस तरीके से इसको रड़ी कर लिया करेंगे इस को अविस्टिछ नहीं करेंगे संटर नहीं नीचे फोल्ड करेंगे हमने की सोल्डर काएस सिछ करनी होता है इस तरीके से फ्रंट का भी इस तरीके से खोड़ लेंगे और एक उचली कर बिखना उठ आप अपर एक उप्रेंट का माल लेज़े ऐसे और लोग करें और एसे मिसी इह सिद्धी सिलाई लगाए इस तरीके से हम सिलाई लगाते तकि फिर हमारी सिलाई तो अब अंदर की तरफ नहीं क्योंकि हमारे अब यह पीस यहां से इकोल आए हैं अब हम वैसे लगाते हैं इसको अलग करके आप जोर सकते हों बिलकुल जोर सकते हो पहले कट करके और ऐसे सिलाई यहां लगा सकते हो छोड़े पलति लगाएंगे, अब हम पलटने से पहले में स्टिच करेंगे, इसको पलत हैं Ephrita टो छलिए हम इसके सोल्ट्डर स्टिच कर लेते हैं, और जब dक स्टिच होए आपको इनमे में पो आखेंगे में पोटली बटन इसको अभी पलट नहीं रहे है। यहां से सब पलटोगे तो यहां से भी आप इससे पल टे जाहे तो इस तरीके से करते हैं, यह हमने बनाए हुए है। तो हम बनाते किस तरीके से वह बताते हैं आपको। फोटली बटन हमारे सबी इक्वल साइज की होने चाहिए तो आप इस पी तरीक्षे कोठ भास अब zones करेंATION तो हम कैसे बनाएंगे जसे की कत्तर सही लगा के चलो फर्मागोल की जो गोली आती है वो प्रैस नगाते हो चिपक जाती है तो वो सही मतलब इतनी रहती नहीं जितनी आप फब्रिक वाले बनाऊगे तो बनेंगी एक तो आपने ध्यान अगना जिस फब्रिक के आप पोटली इस साथमे प्रैप आप फब्रिक अरशसाल से जापक रख आथे यह कोशालना यह एक इस लातना हिए तो पतलो ककल में हो तो क्लाइद आप कैसे orasलकते है क्लार अब ज़यक ज बना आखे है तो पतलो हो मतली जिस से अइना यह दंदर से वाले से वाल बनाखने हां तो प्र चोड़ चोड़ी कत्रे ही इंको इकट्टा करना है इस तरह के से एक रोल बना जाए तो आप इस तरह के से बनाओगे साइज होना चाहिए आपका जैसे कि आप एक बार बना रहे तो शित्ती सी बादा दूसरी टाइम भी आपके हाथ में उतना ही साइज आएगा पर ये उठीक बाद ही जो अपुक टती से लेंगें और याओ धागे को अत्रीके से पकड़े ऑधे के बादीजा मेवकर बनी यहाद कर साइज हो लबड़ेन आब दागेको अब कर चाहिए इतनी लंबे तो हमने कट कर नहीं है जैसे कि यह स्टूडेंट्स नहीं बनाए हुए है तो यह इतने कहीं ज्यादा धागा है तो इस में मसीन चलने में थोड़ी धिक्कत हो थोड़ा कोशिस करना कम धागा ही लपेटो कि मसीन अच्छे से निकल जाए अब उसके बाद आपने कैसे निकालते हो जो डोरी होती है है अयकर लूपी को इस तरीके से पहार की तरफ क्या लूपी को फिर से पहार की तरफ लपेट ने करें छूड़ी हो से और अद युज हम एका लकार स्टूरीया घॉड़ी objective तो हमने इस हिस्से को हुल्टा रखा हुआ है आपको दिखाते है कि अपने इस अल्टर टैसस्टी यहां सा सिलाई लगाईए दोनों जब आप सिलाई लगा रहे हो जोएंट से जोएंट मिलना चाहिए अब हम इसको इस तरीके से टरं कर देंगे और पूरे पे कच्छी लेना है किसी भी पेचकस की हल्प से बैक में भी साथ में चलेंगे आप दिखाते हैं आपको जहें कि हमारा यह सबुम किस तरीके से होता है यहां से आप तो इसके ओपर हम पूरे पे शिलाई लगा देंगे तो चलिए हम एक बार यह कच्छी सिलाई कंप्लीन कर दो हमारा ज़िए उसमें आपको चले करना पड़ेगा तो आप उसमें क्या करऊ के पहले मालीजी आपने यहां से कट किया हुआ है यहां तक बुक्रम की वह सिलाई लगा के लिए क्या होगे चोड़ दो गया पे इस नेक को चोड़ दो गया पे उसके बाद आपने सारे बोड़ी एक पर रखो गे और उपर से शिलाही लगा दो यहां से इस तरीके से लगाएंगे इतना इतना गैप कर देना थोड़ा हाइल को दबाना शी जर्ज से तग यह पहले वाला दबा हुआ जो ऐसा सिंगल फुट लगा के हम पूरे पर यह पोटली बटन सेट कर देते हैं पूरे पर सिंगल सिंगल में हमने माल ले दिया पोटली बटन लगा दिये हैं सिंगल फुट अब हम क्या करेंगे निच्छे काटी कर देते हैं पहल लहीं अब हमने क्या करना इसको यहां से चिलाई लगाने है चाहो तो यहां से भी लगा सकते और इसको पलट लेना उसके बाद आपने जैसे ही आपके पोटली बटल लग चुके हैं पहले आपने इसको यहां से जैसे की फोल्ड करके इतर वाली सिलाई लगाने है तो यह वाली सिला कट लगाएंगे जैसे की सेंटर में तो आप टेम सब्सक्राइब अपने चाहर ज़ीज़े अपने डालेंगे और आगे वालवी भी निसान लगाएंगे आगे थीन पे कर साथे थीन पे कर सकते क्यूंकि हमारा थीन में चला गया मरजन तो आदने पी भी निचान के लोगे मालेजन सब्सक्राइब करना मिलां के विस शिता है में काट लाइना है मी सब्सक्राइब करने जाएफिध काटे हैं जह प्हल ऊब्राइब कांट जो काटी reps करने के इतना इसे क्याएफिस काट ऑ 59 कि विता कट था है, डबल अम्ब्रेला भी बना भी तो और जादा गेर बनेगा पोगोथी सुंदर वाला पट ये भी पोगोथी सुंदर बना है तो इस ही एकोडिक आप डबल अम्ब्रेला भी बना सकते हो, तो पर्ट सेम कट था, तो अब लेकूल राइ किजिए ना, थेंक्यू